Hello everyone, welcome to our channel K V three sixty. ये है हमारा दूसरा कार्यपत्रक हिंदी का और क्लास थर्ड का है ये। इससे पहले हमने क्या किया था, कक्कू जो चैप्टर है हमारा उसका हमने क्या किया था, कार्यपत्रक को, worksheet को देखा था। और ये है शेखीबाज मक्खी, इसका हम कार्यपत्रक देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर क्या लिखना है आपको, यहाँ पर लिखना है नाम, यहाँ पर ये अनुक्रमांक हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर दिनांक हो जाएगी, डेट हो जाएगी। फिर सबसे पहले हमारा प्रश्न है, इसको देख लेते हैं। इनके पास तुमने अक्सर किन किन को उड़ते मंडराते देखा है? तो जो जलते बल्ब के आसपास आपने किसको मड़ उड़ते और मंडराते देखा है, तो वो छिपकली होती है जो मंडराती है, छिपकली और कीड़े। ठीक है, जब बल्ब जलते हैं तो वहाँ पर कीड़े होते हैं, छिपकली होती है, छिपकली उनको खाने आती है, कीड़े रोशनी में आते हैं। फिर इकट्ठे पानी के ऊपर जो पानी इकट्ठा होता है वहाँ पर क्या हम देखते हैं, मच्छर, मच्छर होते हैं ना, और क्या होते हैं, और कीड़े। तो कीड़े यहाँ भी होते हैं और मच्छर भी होते हैं। दूसरा, कचरे के ढेर पर, कचरे के ढेर पर क्या होता है, कचरे के ढेर पर होते हैं मक्खी होती है, ठीक है, साथ में यहाँ पर कीड़े भी होते हैं और मच्छर भी होते हैं। तो ये हो सकते हैं, इनमें दो कुछ लिख लेंगे। हलवाई की मिठाई पर आपने क्या देखा होगा, मक्खी, मक्खी होती है, उसके साथ मधुमक्खी भी कभी कभार होती है, मधुमक्खी। तो ये वहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। अगला है निम्नलिखित मुहा, इसके साथ हम यहाँ पर चींटी भी देख सकते हैं, तो चींटी भी कभी कभार होती है, मीठे की दुकान के पास पास चींटी भी होती है। दूसरा है निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखिए। पहला है आग बबूला। आग बबूला होना मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा होना, तो इसका मतलब क्या हुआ, बहुत नाराज होना। अगला है चुटकी बजाना। तो चुटकी बजाना मतलब कोई भी काम बहुत जल्दी कर लेना। राम ने अपना होमवर्क चुटकी बजाते ही कर लिया, तो चुटकी बजाना मतलब बहुत जल्दी किसी कार्य को कर लेना, किसी कार्य को बहुत जल्दी कर लेना, जल्दी कर लेना। ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न शब्दों के पर्यायवाची लिखो। तो जंगल होता है, जंगल का पर्यायवाची मतलब इसके कई सारे मीनिंग होते हैं, तो इसका पर्यायवाची क्या हो सकता है, तो लिखना है, तो जंगल का हो जाएगा वन, इसके साथ साथ कानन होता है, ठीक है, और भी सारे होते हैं, अरण्य भी होता है, ठीक है। आपको दो लिखने हैं, वन और कानन लिख सकते हैं। चालाक, चालाक का क्या लिखेंगे? चालाक का हो जाएगा चंट, ठीक है। उसके साथ साथ क्या धूर्त भी लिख देते हैं, धूर्त भी लिख देते हैं कभी कभार, चतुर भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो जाएंगे। प्रणाम, प्रणाम का पर्यायवाची नमस्कार हो जाएगा, नमस्कार। इसके साथ ही हम क्या कर सकते हैं, नमन, सलाम, ये सारे हो जाएंगे। अगला है भोजन। भोजन का पर्यायवाची क्या होगा? खाना, भोज्य, ठीक है, आहार हो जाएगा। तो ये हमारे भोजन के पर्यायवाची हो जाएंगे। फिर अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्रिया शब्दों काम करने वाले पर गोला लगाओ। तो ऐसे शब्द जिससे पता चलता है कि कोई काम हो रहा है उसको हमें क्या करना है, गोला लगाना है इन शब्दों में। राजा ने खाना खाया, तो यहाँ पर खाया, खाया क्या है, क्रिया शब्द है, इसको हमने गोला लगा दिया। कमल का फूल खिला, खिला तो वो खिल गया, तो वहाँ पर ये क्रिया शब्द है। हाथी ने अपनी सूंड उठाई, सूंड उठाई, क्या उठाया, सूंड उठाई, तो ये उठाई पर हमारा गोला लग गया और ये हमारा क्या हो गया, ये शब्द कैसे हैं, ये शब्द हैं क्रिया शब्द और इनको हमें गोला लगाना था। तो I hope आप सभी को ये कार्यपत्रक समझ में आ गया होगा, ये worksheet समझ में आ गई होगी। तो पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए worksheet के साथ। Thank you.